दोस्तों आप देख रहे हैं रिव्यू मास्टर और मैं हूँ विकरांत चोशी जैसे कि आपको पता है आइफोन 7 अब लॉंच हो चुके हैं और 16 सितंबर को ये लोगों के हाथों पे भी पहुंच जाएंगे तो देखते हैं एक क्विक डिस्क्रिप्शन इस वीडियो के माध ब्लैक अलाकि सारे रंग 32GB 128GB 256GB में उपलब्द होंगे पर जेट ब्लैक ओनली 128GB और 256GB के मॉडल में उपलब्द होगा आइफोन 7 4.7 इंच रेटीन एच्डी डिस्प्ले के साथ मिलता है वहीं आइफोन 7 प्लस 5.5 रेटीन एच्डी डिस्प्ले के साथ मिलता है दोनो फोनों की वजिन की बात की जाए तो आइफोन 7 138GB का और आइफोन 7 प्लस 188GB का है कंपनी की दावे की बात की जाए तो दोनों फोन वाटर और डस्ट रेजिस्टेंस हैं और दोनों ही फोन एट एन फ्यूजन त्रिप पर चबते हैं दोनों ही फोनों में आपको 12 MP का कैमरा प्राप्त होता है आईफोन 7 प्लस में आपको 2 in 2 आप्टिकल जूम मिलता है जो की दो लेंसों के त्वारा प्राप्त होता है डिजिटल जूम की बात की जाए तो आईफोन 7 का 5 in 2 का डिजिटल जूम मिलता है और वहीं आईफोन 7 प्लस में 10 in 2 का डिजिटल जूम मिलता है इ कमपणी ने दोनों ही वैरियंट में टूर स्पीकर्स का यूज किया है आपको वायरलेस एयर फोन्स भी देखने को मिल सकते हैं कमपणी ने इसका नाम एयर पॉट्स रखा है कमपणी का दावा है कि A10 चिप सेट होने के वज़े से फोन को दोगुनी रफतार मिलेगी और सबस से लंबी बैटरी आइफोन के इतियास में प्राप्त होगी आइफोन 7 और 7 प्लस में 3D टच टेक्नलोजी का इस्तमाल किया गया है जो कि उंगली के प्रेसर से यह जान लेगा कि किस आप्शन का चुनाव आपने किया है और होम बटन पर ही फिंगर बिंट सेंसर भी लगा कर रही है इस फोन में बिल्ट इन एप्स की बात भी कर लेते हैं मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो से एक आइफोन 7 और 7S का ओवर लुक मिल गया होगा कमेंट में ये बताएं कि आप कौन सा फोन खरी देंगे और आपको वीडियो कैसा लगा और अब मैं चाहूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर करें लाइक करें कमेंट करें दूसरों तक पहुचाएं और सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मैं इस तरह की और वीडियो आप से सामने प्रस्तुत करता रहूँ तैंक यू जैहिंद